दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं आपके BSc second year fourth semester botany के यूनिट फर्स्ट से जुड़ा हुआ एक topic concept of sustainable development. तो आइए सबसे पहले समझते हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट होता क्या है और इसकी डेफिनेशन क्या है। Sustainable development is a development in which fulfilment of the need present generation without harming interest of future generation. तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब होता है सतत विकास, यानी कि लगातार होने वाली विकास की प्रक्रिया। तो वर्तमान में जो भी चीज़ें हम यूज़ कर रहे हैं, यानी कि वर्तमान में जितने भी हम नेचुरल रिसोर्सेज को यूज़ कर रहे हैं, उसको हम कुछ ऐसा करें कि वो आने वाले हमारे फ्यूचर में भी उसी तरह बना रहे, हम उसका उसी तरह यूज़ करें जो इस समय कर रहे हैं। यानी कि प्रेजेंट में हम जिस तरह से उस नेचुरल रिसोर्सेज का यूज़ कर रहे हैं, फ्यूचर में भी उसका यूज़ करते रहें। इस प्रक्रिया को, इस प्रोसेस को ही हम बोलते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट। तो आज की जो हम नेचुरल रिसोर्सेज को यूज़ कर रहे हैं वो आने वाले पीढ़ियों के लिए बचा के रखना, ठीक है, जिस तरह हम उसे यूज़ कर रहे हैं वो भी हमारी पीढ़ी भी उसको यूज़ कर पाए, यही प्रक्रिया कहलाती है सस्टेनेबल डेवलपमेंट। यदि हम बात करें सस्टेनेबल डेवलपमेंट के हिस्ट्री की, तो सबसे पहले यूनाइटेड नेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो है सबसे पहले एक सम्मेलन जारी किया जिसे हम पृथ्वी सम्मेलन भी कहते हैं। तो इस सम्मेलन में एक साइंटिस्ट थे प्रीजी डे सिलर, और इन्होंने एक कमीशन जारी किया जिसके अंतर्गत उन्होंने एक साइंटिस्ट को और भी इंक्लूड किया, या फिर कह सकते हैं कि उन्हें अपॉइंट किया। उनका नाम था जी एच ब्रुटलैंड। तो इन्होंने सबसे पहले 1983 में एक ऑर्गेनाइजेशन को सबमिट किया और उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम था ब्रुटलैंड कमीशन। तो ब्रुटलैंड कमीशन ने सबसे पहले सस्टेनेबल डेवलपमेंट से जुड़ा हुआ एक टर्म दिया, या फिर कह सकते हैं कि एक रिपोर्ट दिया जिसका नाम था अवर कॉमन फ्यूचर, यानी कि हमारा संयुक्त भविष्य, जो कि 1987 में दिया गया था। तो इस तरह से देखा जाए 1987 में जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट है ये सबके सामने उभर कर आया, ठीक है। इसके पहले और भी प्रयास किए जा रहे थे लेकिन इसके बारे में नहीं सोचा गया, ठीक है। यानी कि जो हमारा पर्यावरण है इसको कैसे बचाया जाए कि आने वाले भविष्य में जो चीज़ें हैं वो बनी रहे, जितनी भी नेचुरल चीज़ें हैं वो हमारे भविष्य के लिए बनी रहे, ठीक। तो इसके बारे में जो प्रयास हुआ वो हुआ ब्रुटलैंड कमीशन के द्वारा, जो कि 1987 में स्टार्ट हुआ, या कह सकते हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट की नींव पड़ी। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं कि सस्टेनेबिलिटी के कितने कंपोनेंट है, यानी कि इसके कितने पिलर है। Sustainability can be defined as a integration of three pillar of social, economic and environmental columns. तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि सस्टेनेबिलिटी के तीन पिलर है, पहला है सोशल, दूसरा है इकोनॉमिक और तीसरा है environment. It is an approach that is equally balance, यानी कि एक ऐसा प्रयास है जिसके द्वारा जो हमारा सस्टेनेबिलिटी है, यानी कि जो हमारा प्रयास है वो बैलेंस रहता है। वो कैसे बैलेंस रहता है? यानी कि हमें मैक्सिमम इन्वायरमेंटल केयर मिलता है, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ती है और जो हमारे प्रॉफिट है, यानी कि जो नेचुरल रिसोर्सेज से हमें जो प्रॉफिट मिलता है वो भी बना रहता है। तो यदि एक भी कंपोनेंट सस्टेनेबिलिटी का वीक पड़ गया तो यहाँ पर हमारा जो डेवलपमेंट है वो वीक पड़ जाएगा, यानी कि अनबैलेंस हो जाएगा। आइए हम देखते हैं कि कौन-कौन से ऑर्गेनाइजेशन काम करते हैं सस्टेनेबिलिटी के पिलर पर। तो फर्स्ट है यूएनईपी यानी कि United Nations Environmental Programme and EPA यानी कि Environmental Protection Agency. They are mainly focus on environmental pillar. तो ये दोनों जो ऑर्गेनाइजेशन है ये इन्वायरमेंटल पिलर को फोकस करते हैं, यानी कि इन्वायरमेंट को बचाने का काम करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है डब्ल्यूटीओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। तो ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये सस्टेनेबिलिटी के जो इकोनॉमिक पिलर है, यानी कि जो इकोनॉमिक चीज़ें हैं उनको फोकस करता है। इसके बाद जो ऑर्गेनाइजेशन है वो है OECD यानी कि Organisation for Economic Cooperation and Development. तो ये ऑर्गेनाइजेशन किस पे फोकस करती है? ये फोकस करती है इकोनॉमिक और सोशल सस्टेनेबिलिटी पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सस्टेनेबिलिटी के जो तीनों पिलर हैं इनके बारे में दे रखा है। पहला है सोशल सस्टेनेबिलिटी, दूसरा है इन्वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी और तीसरा है इकोनॉमिक सस्टेनेबिलिटी। तो तीनों पिलर का सस्टेनेबिलिटी में क्या रोल है इसको मैंने दे रखा है, आप इसको नोट कर लीजिए, जो कि आपके एग्जाम में लिखने के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं कि हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए क्या-क्या उद्देश्य होने चाहिए, यानी कि प्रिंसिपल ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट। तो सबसे पहला है कंजर्वेशन ऑफ इकोसिस्टम। तो हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट का जो सबसे मेन गोल है कि हम कैसे अपने इकोसिस्टम को बचा सकें। जब तक हमारा नेचुरल रिसोर्सेस नहीं रहेगा तब तक हम कैसे भविष्य में उसे यूज़ कर पाएंगे। तो भविष्य में यूज़ करने के लिए हमें इसे बचाना भी ज़रूरी है। उसके बाद है सस्टेनेबल डेवलपमेंट ऑफ सोसाइटी, यानी कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट है इसे हमें अपने सोशल फॉर्म में लेकर आना होगा, यानी कि हमें अपने समाज में लाना होगा, सबको अवेयर करना होगा। थर्ड है कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी, यानी कि हमारे इकोसिस्टम में जितने भी विविधताएं हैं उन्हें भी बचाना होगा। इसके बाद है पॉपुलेशन कंट्रोल, यानी कि हम जब तक जनसंख्या को नहीं रोकेंगे तब तक हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो रुक नहीं पाएंगे, क्योंकि जनसंख्या बढ़ेगी, हमारी डिमांड बढ़ेगी और डिमांड बढ़ने की वजह से जो हमारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो ख़त्म होंगे। इसके बाद है कंजर्वेशन ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज, यानी कि जितने भी ह्यूमन रिसोर्सेज हैं उनको कंजर्व करना होगा। इसके बाद है इंक्रीज पीपल्स पार्टिसिपेशन, यानी कि लोगों को नेचुरल रिसोर्सेज को बचाने के लिए जो योगदान है उसके लिए अवेयर करना होगा, यानी कि वो इसमें पार्टिसिपेट करें कि कैसे हम नेचुरल रिसोर्सेज को बचा पाएँ। और इसके बाद है included with carrying capacity of earth, यानी कि हमारे पृथ्वी की जो कैरिंग कैपेसिटी है, यानी कि जो नेचुरल रिसोर्सेज के रखने की जो क्षमता है उसको भी बढ़ाना होगा। तो इन सभी प्रिंसिपल का हम यूज़ करके सस्टेनेबल डेवलपमेंट को बढ़ा सकते हैं। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं हमारे सस्टेनेबिलिटी के लिए कौन-कौन से संकट के कारण है, यानी कि थ्रेट्स ऑफ सस्टेनेबिलिटी। तो सबसे बड़ा जो कारण है वो है क्लाइमेटिक चेंजेस। यदि क्लाइमेट चेंज होगा तो इन्वायरमेंट पर इसका असर होगा और इन्वायरमेंट पर अगर असर होगा तो जो नेचुरल रिसोर्सेज है वो कम होंगे। इसके बाद है रिसोर्स डिप्लीशन, यानी कि जो हमारे नेचुरल रिसोर्सेज है उनका दिन प्रतिदिन खत्म होना। इसके बाद है एनर्जी कंजप्शन, यानी कि हम ऊर्जा के रूप में इसका यूज़ करते हैं। इसके अलावा जो संकट है वो है पॉपुलेशन ग्रोथ, यानी कि पॉपुलेशन का बढ़ना। लगातार पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से जो नेचुरल रिसोर्सेज है वो कम होते जाएंगे। फिर इसके बाद है स्पीसीज एक्सटिंक्शन, यानी कि किसी भी जीव का पूरी तरह से पृथ्वी से ख़त्म हो जाना, ठीक है। तो अगर कोई भी नेचुरल रिसोर्सेज है, कोई भी जाति अगर पृथ्वी से पूरी तरह से ख़त्म हो जाती है तो वो हमारे जो फ्यूचर है, फ्यूचर के लिए रह नहीं जाएगा, ठीक है। जैसे कि आपने पढ़ा होगा जो डोडो है, हम लोगों ने उसका इतना अधिक शिकार किया कि वो ख़त्म हो गया। तो अगर हम किसी भी नेचुरल रिसोर्सेज का इतना अधिक यूज़ करेंगे कि वो हमारे फ्यूचर के लिए बचेगा ही नहीं। इसके अलावा है लैंड यूजेज, यानी कि जो पॉपुलेशन बढ़ रही है, इस पॉपुलेशन के बढ़ने के कारण जो हमारी अर्थ है, अर्थ तो उतनी है, ठीक है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं कि अपने जो जंगल है या जो भी नेचुरल रिसोर्सेज है उनको काट रहे हैं। और हमारे सस्टेनेबिलिटी का जो सबसे बड़ा जो संकट का कारण है वो है टेक्नोलॉजी और एफिशिएंसी। हमारी जो क्षमता बढ़ी है, यानी कि हमारी जो टेक्नोलॉजी पर डिपेंडेंस है, उसके बढ़ने से हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो आने वाले दिनों में कम होते जाएंगे। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं इन्वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स, यानी कि ESI। It is a measure of overall progress toward environmental sustainability. तो ईएसआई रिप्रेजेंट करता है कि किसी भी कंट्री द्वारा या फिर किसी भी जगह के द्वारा कितना इन्वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी पर काम किया गया है। यदि अगर ईएसआई अधिक है तो इसका मतलब है कि उस कंट्री ने इन्वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी पर बहुत अधिक काम किया है। और यदि किसी कंट्री का ईएसआई कम आता है तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है country is facing sustainable problem in achieving environmental sustainability along multiple dimension. तो किसी भी कंट्री की जो ईएसआई है वो बेस्ड होती है इन फाइव कंपोनेंट पर। तो इन फाइव कंपोनेंट को आप नोट कर लीजिएगा, कौन-कौन से कंपोनेंट है। पहला है इन्वायरमेंटल सिस्टम, दूसरा है रिड्यूसिंग इन्वायरमेंटल स्ट्रेसेस, तीसरा है रिड्यूसिंग ह्यूमन वल्नरेबिलिटी, चौथा है सोशल एंड इंस्टीट्यूशनल कैपेसिटी और फिफ्थ एंड लास्ट है ग्लोबल स्टेवर्डशिप।
आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट के कौन-कौन से लक्ष्य हैं, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट्स गोल्स। तो सबसे पहले सितंबर 2015 में यूएन जनरल असेंबली ने 2016 से 2030 के लिए एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स तैयार किया, यानी कि एसडीजीएस तैयार किया। तो आपको बता दें कि there are 17 SDGs with 169 associated target that are supported by 3 pillars of the sustainability. तो कुल 17 एसडीजीएस है जो कि एक सौ उनहत्तर एसोसिएटेड यानी कि उससे जुड़े हुए कुल एक सौ उनहत्तर टारगेट है जो कि सपोर्ट करते हैं कि किसी भी सस्टेनेबिलिटी के जो 3 पिलर है उनको कैसे टारगेट किया जाए, कैसे उन्हें बढ़ाया जाए। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा सस्टेनेबिलिटी डेवलपमेंट से जुड़ा हुआ आज का ये वीडियो ख़त्म होता है। आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।